तो दोस्तों स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों आज मैं लेके आया हूँ आपके लिए एक, आप जो स्मार्टफोन इस्तेमाल करते हैं उसको अंदर क्या क्या रहता है, व्हाट is insaide video देखेंगे उसको, और ये भी सीखेंगे कि अगर आपको मोबाइल ओपन करना नहीं आता तो मोबाइल कैसे ओपन कर सकते हैं बिना मोबाइल को जो है डैमेज किए हुए। तो आप देख सकते हैं ये है मेरे पास रेडमी का मोबाइल, मैं यहाँ पर फोकस कर देता हूँ। देख सकते हैं ये रेडमी का मोबाइल जो कि मॉडल मुझे ठीक से याद नहीं है। आप देख सकते हैं यहाँ पर कुछ ऐसा मोबाइल है, ये पीछे से सिंगल कैमरा फ्लैश है। आप देख सकते हैं यहाँ पर सेल्फी कैमरा जो फोर जी मोबाइल है कि जो इसका मेन आईसी जो ख़राब हो गया, इसी वजह से मैं इसको ओपन कर रहा हूँ। और आप किसी भी मोबाइल को अगर आप ओपन करना है तो आप सेफली इसी तरह से ओपन कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आपको जो मोबाइल ओपन करने के लिए आप देख सकते हैं यहाँ पर मैं इसको फोकस करके दिखा दिया है कि आपको मोबाइल ओपन करने के लिए एक ऐसा पिन चाहिए जो सिम रिजेक्टर पिन होता है। आप देख सकते हैं यहाँ पर मैं इस पर फोकस कर देता हूँ। इस सिम रिजेक्टर पिन कुछ इस टाइप से आता है। तो आपको क्या करना है, सिंपली इसके जो सिम कार्ड का स्लॉट है वो निक-, निकाल लेना है। मैं यहाँ से निकाल लेता हूँ सिम कार्ड का स्लॉट। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर रिमूव हो चुका है। मैं इसको ऐसे निकाल लेता हूँ, साइड में रख देता हूँ। उसके बाद आपको एक स्क्रू ड्राइवर का सेट चाहिए होगा, जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पर मेरे, मेरे पास स्क्रू ड्राइवर का सेट है। ये आपको मिल जाएगा एक सौ बीस रुपये से डेढ़ सौ रुपये में। अगर आपका लोकल मार्केट में और भी सस्ता मिल सकता है, मैंने तो लोकल मार्केट से ख़रीदा था एक सौ बीस रुपये का। आपको ऑनलाइन भी मिल जाएगा लेकिन थोड़ा महंगा मिलेगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर बहुत सारे स्क्रू मिल जाएंगे आपको। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर हमको सबसे पतला वाला निकाल लेना है। आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है एकदम छोटा जो स्क्रू स्क्रू का सेट आएगा वो निकाल लेना है। मैं यहाँ से ठीक से फोकस करके बताता हूँ आपको। देख सकते हैं एकदम छोटा वाला है, तो उसको इसमें लगा लेना है। लगाने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर ये जो है इसका, आप देख सकते हैं यहाँ पर जो चार्जिंग करते हैं वहाँ से आपको थोड़ा सा इसे देख पा रहे हैं यहाँ पर जो इसका थोड़ा सा नीचे का पार्ट है वो थोड़ा सा डैमेज है, जो कि पहले से इसको रिपेयरिंग करने के लिए था, उसके उसने डैमेज कर दिया है। तो हम जो मैंने दिखाया था आपको स्क्रू ड्राइवर में ऐसे लगा लेना आपको जो स्क्रू ड्राइवर है उसको, और ऐसे कर आपको ऐसे थोड़ा सा सिर्फ ऐसे ओपन करना है दोस्तों आपको धीरे धीरे जाकर यहाँ पर। और आप देख सकते हैं यहाँ पर डुअल स्पीकर का ऑप्शन दिया हुआ है, लेकिन यहाँ पर एक ही जो है स्पीकर है। तो मैं आपको दिखाता हूँ थोड़ी देर में, आप पहले इसको ओपन कर लेते हैं। कुछ ऐसे करना है धीरे धीरे, या फिर आप जो है ये ओपन करने के लिए कुछ वो टूल आता है वो भी खरीद सकते हैं अमेज़न पर, या फिर लोकल मार्केट में मिल जाता है, वो थोड़ा मुश्किल होता है लेना। तो इतना देख सकते हैं यहाँ पर ये जो है इतना ओपन हो चुका है। इतना ओपन होने के बाद आपको दूसरे साइड से लगाना है, देख सकते हैं कुछ ऐसे। तो यहाँ से इसका जो लॉक है वो निकल जाता है। यहाँ से फिर से हम थोड़ा सा ये करेंगे तो आप देख सकते हैं इसको थोड़ा सा पीछे खींच के ऐसे करेंगे तो निकल जाएगा। आप देख सकते हैं ये मोबाइल है रेडमी का, लेकिन पता नहीं कोई एम आई का बैटरी जो है यहाँ पर देख सकते हैं एम आई का बैटरी है। मैं आपको खोल के और दिखाता हूँ, तो इसको झट से ओपन कर लेता हूँ। तो आप देख सकते हैं मेरा लास्ट स्क्रू बचा है ऊपर वाले पोर्शन का, तो ये निकाल लिया है मैंने स्क्रू। और यहाँ से आपको धीरे से इसको रिमूव करना है। आप देख सकते हैं ऐसे रिमूव हो जाएगा। इसका स्क्रू गिरा लेता हूँ मैं।
देख सकते हैं स्क्रू निकल चुका है। आप देख सकते हैं कुछ ऐसे जो है उसके पार्ट्स होते हैं। देख सकते हैं ये कैमरा है, ये हेडफोन जैक है, यहाँ पर जो फ्रंट कैमरा है वो आता है। यहाँ पर इसमें प्रोसेसर और रैम सब इसी में है। और ये ये देख सकते हैं इसमें कुछ जो कनेक्शन हुए हैं। तो मैं यहाँ से ये पीछे का जो कवर है, आप देख सकते हैं यहाँ पर नीचे वाला नीचे वाला पोर्शन वो भी निकाल लेता हूँ। तो यहाँ से मैं जो है स्क्रू चेंज कर लिया था, आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने जो स्क्रू चेंज कर लिया था उसके नट खोलने के लिए उससे भी खोल सकते हैं, लेकिन ये थोड़ा आसान हो जाता है इससे, जो इधर उधर जाता नहीं है। तो मैं आज फिर से लगा लेता हूँ इसमें। और उसके बाद मैं यहाँ से धीरे धीरे देख सकते हैं यहाँ पर जो ये इसके क्लिप्स है, जो इसको ट्रिप वायर्स कहते हैं, इसको इसको निकाल लेता हूँ। आप देख सकते हैं यहाँ पर इस ऐसे, और जो इसका पीछे वाला पोर्शन है उसको भी मैं यहाँ से रिमूव कर लेता हूँ। देख सकते हैं यहाँ पर रिमूव हो चुका है। इसको साइड में रखते हैं। मैंने बोला था आपको इसमें एक ही स्पीकर आता है, मैं आपको दिखाता हूँ थोड़ी देर में। तो पहले आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है इसको यहाँ से भी रिमूव कर लेते हैं। और रिमूव करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर और बैटरी है, तो बैटरी का कनेक्शन यहाँ पे है। आप देख सकते हैं यहाँ पर जूम नहीं कर, फोकस नहीं कर पाया, फोकस कर देता हूँ। और आप देख सकते हैं यहाँ पर ये बैटरी का कनेक्शन है। तो और यहाँ से थोड़ा सा इसको ऐसे करके हम यहाँ से बैटरी निकाल सकते हैं। मैंने कहा था दोस्तों ये जो है ये एम आई का बैटरी है, मुझे लग रहा है कि ऐसा चेंज किया गया हुआ है। और देख सकते हैं ये है three point eighty five volts, और जो कि मेड इन इंडिया बता रहा है, लेकिन है या नहीं, ये दो हज़ार इक्कीस इक्कीस में मैन्युफैक्चर किया गया हुआ है। चार हज़ार एम एच की इसकी कैपेसिटी है, आप देख सकते हैं यहाँ पर। और कुछ ऐसा है ये बैटरी। उसके बाद यहाँ पर दो सर्किट्स है, वो उसको भी हम रिमूव करते हैं धीरे। पहले आप देख सकते हैं ये है हमारा सर्किट्स, ये जो आप केबल केबल देख पा रहे हैं यहाँ पर जो ब्लैक कलर का जा रहा है यहाँ पर, ये जो है इसका नेटवर्क केबल है। मैं गलत भी हो सकता हूँ, ऐसा नहीं है, मेरे, मेरे को जितना मालूम है। आप देख सकते हैं यहाँ पर ये फ्रंट कैमरा है, ये हेडफोन जैक है। ये जो आप सेंसर देख रहे हैं, ये जो आप कॉल करते हैं तब जो डिस्प्ले उसको ऑफ कर देता है या फिर जो टर्न ऑफ कर देता है, आप देखते हैं वो। और देख सकते हैं यहाँ पर जो इसका चिप है ये वाला, मैं आपको फोकस करके दिखाता हूँ। यहाँ से थोड़ा सा आप देख सकते हैं यहाँ यहाँ पर थोड़ा थोड़ा गीला गीला या फिर जो ऐसे कुछ पड़ा है पानी वानी या फिर तेल वोल ऐसा लग रहा है आपका, तो ये जो आईसी है इसका यही जल चुका है। आज आप जैसे कि देख सकते हैं ये जो आप देख पा रहे हैं यहाँ पर, ये इसका SIM card memory card slot है, जो कि दो सिम कार्ड और एक मेमोरी कार्ड लगता है। और आप कुछ इसका और भी देख सकते हैं ऐसा यहाँ पर बैटरी कनेक्शन लगता है, यहाँ पर लिखा हुआ भी आता है, आप देख सकते हैं यहाँ पर। और बढ़ते हैं नीचे तो ये मोबाइल उठा लिया है मैंने, इसका जो आप केबल देख सकते हैं ये केबल है, तो केबल को हम ऐसे रिमूव कर देते हैं और साइड में रख देते हैं केबल को। और उसके बाद ये देख सकते हैं ये चार्जिंग जैक जो है, चार्जिंग पॉइंट, तो इसको हम ऐसे जो है धीरे से रिमूव कर देते हैं। उसके बाद मैं आपको बताता हूँ कि इसका स्पीकर जो है वो कहाँ पर है और मैंने एक ही स्पीकर क्यों बोला था। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर ये जो इसका डिस्प्ले का केबल आ रहा है इसको भी रिमूव कर देता हूँ।
और ये देख सकते हैं, ये इसका चार्जिंग जैक जिसमें आपको सर सारे सर्किट प्रोटेक्शन मिल जाते हैं कि आपको बैटरी को ओवर चार्ज या फिर जो है ब्लास्ट होने में, ब्लास्ट जो होता है इससे नहीं होता है। और ये आप दो, दो वायर देख पा रहे हैं, ये ये एक छोटा वाला ये और एक जो ये बड़ा वाला है, ये दोनों डिस्प्ले के हैं जो डिस्प्ले से आ रहे हैं अंदर से। और उसके बाद आप देख सकते हैं ये जो इसका वाइब्रेशन मोटर है, ये वाइब्रेशन मोटर या आप जो phone में बात करते हैं छोटा वाला स्पीकर वो है। और यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर वॉल्यूम अप, वॉल्यूम डाउन और पावर ऑफ का जो बटन है ये रहा यहाँ पर, आपको दिख रहा होगा यहाँ से। और ये जो आप देख सकते हैं ये ये इसका कोई वायर है, मुझे ठीक से याद नहीं आ रहा है। तो और ये इसका बॉडी जो है वो एल्यूमिनियम की बनी हुई है, जो कि मैग्नेट पर चिपकती नहीं, इसलिए एल्यूमिनियम की बहुत ज़्यादा मजबूत बॉडी है। और ये है इसका जो डिस्प्ले है, ये इसको मैं ओपन कर कर सकता था लेकिन करूँगा नहीं क्योंकि दूसरे का जो है मोबाइल है, आप देख सकते हैं यहाँ पर। और ये इसका वाइब्रेशन मोटर का पिन देख सकते हैं, ये है इसका जो तीनों स्विच बटन या फिर जो पुश बटन कह सकते हैं उसका जो है फंक्शन बटन, उसका ये जो पिन है। और आगे बढ़ते हैं तो मैंने बोला था स्पीकर के बारे में, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर एक ही स्पीकर दिख रहा है आपको। ये जो स्पीकर है ये एक ही है स्पीकर, देख सकते हैं कुछ ऐसा स्पीकर है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं स्पीकर के कनेक्शन यहाँ से होते हैं। मैं आपको बता दूँ, ये देखिए ये जो है तो ये वाला जो पोर्शन आप देख सकते हैं यहाँ पर, ये जो पिन आ रही है दो, वो वाला जो पोर्शन है वो यहाँ पर लग जाता है, जो कि इसको कनेक्शन देता है स्पीकर को। और इसमें जो कनेक्शन आता है वो ये वायर के थ्रू आता है, जो कि यहाँ मदरबोर्ड से आता है, आपने देखा होगा यहाँ से। और ये डिस्प्ले का वायर है और ये बैटरी का कनेक्शन यहाँ से हो जाता है। तो चलिए मैं आपको एक साथ सारे पार्ट्स है वो अरेंज करके दिखाता हूँ। तो जो आप ये जो पार्ट देख रहे हैं ये सब मोबाइल के अंदर के पार्ट्स आते हैं, ये स्क्रू है इसका, देख सकते हैं इतने सारे पार्ट्स मिलाकर आपका जो एक स्मार्टफोन बनता है। और ये आप बैटरी देख सकते हैं, बैटरी है, ये इसका मेन मदरबोर्ड है जिसमें आपका रैम, स्टोरेज और सब कुछ इसी में होता है। मेन चिप यही है। ये अगर ख़राब हो जाए दोस्तों या फिर इसका कोई भी आईसी उड़ जाता है, ख़राब हो जाता है, तो आपका मोबाइल जो है वो फिर से नहीं बन पाता है। और दोस्तों मैं आपको एक बात बता दूं कि ये जो आप देख सकते हैं ये सब पार्ट्स, तो इससे मोबाइल अगर आपका बहुत ज़्यादा हीट होता है तो मैं आपको ये भी बता दूं कि ये मोबाइल कुछ ऐसा है, लेकिन इसको मैं अगर बैटरी निकाल के भी रखता हूं तो दो एक ही घंटे में ये अपने आप गर्म हो जाता है मोबाइल। अगर आप भी सोचते हैं कि आपका मोबाइल बहुत ज़्यादा गर्म होता है तो मैं आपको बता दूँ कि मोबाइल गर्म होना बहुत अलग बात है। अगर आपका मोबाइल प्रोसेसर से हीट हो रहा है तो वो अच्छी बात है। अगर आपका मोबाइल की बैटरी के आप नीचे पोर्शन ऐसा रहता है तो आप अगर इधर देखेंगे तो इधर से अगर गर्म हो रहा है आपका मोबाइल तो ये आपको मोबाइल चेक करवाने की ज़रूरत है। या फिर अगर आपका मोबाइल कुछ ऊपर से ऐसे गर्म हो रहा है तो ये अच्छी बात है, क्योंकि आपका मोबाइल जो है वो अच्छे से काम कर रहा है। जैसे कि देख सकते हैं ऐसा मोबाइल होता है। और अगर यहाँ से गर्म हो रहा है तो अच्छी बात है, और नीचे से गर्म हो रहा है तो आपको बैटरी गर्म हो रहा है या फिर आपका बैटरी जो है ख़राब हो चुका है। और ये जो प्रोसेसर है वो तो हर मोबाइल गर्म होता है। मैं इसका बैटरी निकाल के रखा था तो भी गर्म हो रहा था, बहुत ज़्यादा गर्म हो रहा था। मैंने जब वीडियो शूट करा था उससे पहले मोबाइल उठाया तो बहुत ज़्यादा गर्म था ये, जबकि बैटरी मैंने आपको दिखाया वो लगा हुआ था, लेकिन एक दिन मैंने चेक किया था तो ये गर्म था। ऐसे ही मोबाइल था मेरे पास, यही मोबाइल था, वो गर्म था। आप देख सकते हैं यहाँ पर मैं आपको ये भी बता दूँ कि आप देख सकते हैं यहाँ पर यहाँ पर आपको तीन से चार के, तीन केबल दिख रही होगी। एक यहाँ पर है, आप देख सकते हैं यहाँ पर मैं आपको पूरा जूम करके फोकस करके दिखा देता हूँ। एक ये वाला और एक यहाँ पर देख सकते हैं, और उसी के साइड में एक यहाँ पर देख सकते हैं ये के ये केबल जो है वो एंटीना है दोस्तों। ये जो बड़ा वाला आप नीचे नीचे की तरफ देख रहे हैं केबल, ये जो है आपका इंटरनेट सॉरी जो नेटवर्क केबल वो आता है। और उसके बाद आप यहाँ पर ऊपर चल जाएंगे तो ऊपर आप देख सकते हैं ये है बड़ा वाला, ये जो उससे छोटा वाला है ये वाईफाई ये वाईफाई केबल है जो ये मैं यहाँ पॉइंट कर रही हूँ वाईफाई केबल है। उसके साइड में आप देख सकते हैं यहाँ पर ये सबसे छोटा वाला है वो ब्लूटूथ केबल है, क्योंकि ब्लूटूथ एक रेंज में ही काम करता है। आपको पता होगा दस मीटर के अंदर, ये भी दस मीटर के अंदर काम करता है, लेकिन जो इंटरनेट है वो मोबाइल के लिए बहुत ज़रूरी है, इसलिए थोड़ा सा बड़ा दिया गया है। और ये है इसका नेटवर्क केबल, या फिर जो आप मोबाइल में नेटवर्क देखते हैं इसी से जो है वो मोबाइल रिसीव करता है। तो ये कुछ ऐसा होता है। तो ये है आज की वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसे ही और वीडियोस को देखने के लिए। और अगर आपने मेरे को इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया है तो इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर लीजिए।